नमस्कार दोस्तों, Bijali ki Dukan YouTube channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यदि आप कोई कूलर खरीदना चाहते हैं तो कौन सी मोटर वाला कूलर खरीदें, या फिर आपके पास कूलर की बॉडी है तो उसके लिए आप कौन सी मोटर खरीदें। दोस्तों, जो कूलर के अंदर मोटर यूज की जाती है उसके बारे में हम आपको कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो दोस्तों, अभी तक आपने Bijali ki Dukan YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन के ऑप्शन को भी ऑन कर ले, ताकि हमने जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपकी नोटिफिकेशन में आ जाए और आप उस वीडियो को देख सके। दोस्तों, इस वीडियो में हम लेजर कंपनी के कूलर वाली मोटर लेते हैं और इस वीडियो में हम आपको इनके रेट बताने वाले हैं। दोस्तों, यदि आप किसी लोकल कंपनी का लेते हैं तो उसका रेट बहुत ही कम हो जाता है, तो हम इसके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी देंगे। तो सबसे पहले हम मोटर लेते हैं जिसको हम बोलते हैं पौना इंची किट। इसको हम आधा इंची किट या फिर पौना इंची किट दोनों बोल सकते हैं। दोस्तों, एक इंची किट भी इसी तरह की आती है, पीछे की साइड एक कैप लगी होती है जिसके अंदर जो कैपेसिटर जो आपको बाहर दिखाई दे रहा है वह उसके अंदर छिपा होता है और कोई भी फर्क नहीं होता, सेम मोटर होती है। पौना इंची किट और एक इंची किट के ऊपर लिखा क्या होता है वह आप पढ़ सकते हैं। जैसे कि स्वीप पाँच सौ बीस इंची लिखा हुआ है, आरपीएम चौदह सौ है, वाटेज एक सौ पचास वाट ये बिजली लेती है। इसका मार्केट में प्राइस है पंद्रह सौ रुपये, साथ में लेग होती है और एक रेगुलेटर होता है। आप किसी और कंपनी की भी लेते हैं ब्रांडेड में तो भी आपको सौ दो सौ रुपये ऊपर मिल सकती है। यदि आप किसी लोकल कंपनी खरीदते हैं तो आपको आठ सौ या एक हज़ार रुपये में मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। एक इंच किट और पौना इंची किट के बाद में आती है पंद्रह इंच एग्जॉस्ट की मोटर। ये आप सामने देख सकते हैं, बहुत ही हेवी यह मोटर होती है। पंद्रह इंच जो एग्जॉस्ट होता है उसके साथ में ब्लेड हेवी आते हैं और साथ में देखेंगे सामने आपको जो फोटो दिखाई दे रही है, फ्रेम इस तरह का इसका बना होता है। लुक वाइज भी आप देख सकते हैं, बहुत ही हेवी मोटर ये आपको दिखाई देगी। दोस्तों, इसके ऊपर स्टिकर लगा होता है, उसके ऊपर कुछ एक जानकारी और होती है वह मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि इसके ऊपर आप देखेंगे, जैसे कि हेवी ड्यूटी एग्जॉस्ट फैन लिखा होता है और उससे नीचे आप देखेंगे एक सौ पैंतालीस वाट यह बिजली लेता है। स्पीड की बात करते हैं आरपीएम की, चौदह सौ इसके आरपीएम दिए हुए हैं। इसके प्राइस की बात करते हैं, आप किसी ब्रांडेड कंपनी में लेते हैं तो यह लगभग आपको पच्चीस सौ रुपये से लेकर तीन हज़ार रुपये तक यह मोटर मिलेगी। दोस्तों, यदि आप किसी लोकल कंपनी की खरीदते हैं तो आपको ये सत्रह सौ अठारह सौ रुपये में मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। अब हम लेते हैं सबसे लास्ट में अठारह इंची एग्जॉस्ट की मोटर। ये बहुत ही हेवी ड्यूटी मोटर होती है, आप सामने लुक वाइज भी देख सकते हैं। सामने जो आपको फोटो दिखाई दे रहा है इसी तरह का ये एग्जॉस्ट फैन होता है। दोस्तों, पूरे हेवी ब्लेड होते हैं और बाहर का जो फ्रेम होता है यह भी आप देख सकते हैं, इस तरह का इसका फ्रेम आता है। इस मोटर के ऊपर आप देखेंगे यह तीन सौ सत्तर वाट बिजली लेती है, आरपीएम इसके चौदह सौ दिए हुए हैं। आप किसी ब्रांडेड कंपनी के लेते हैं या फिर इस कंपनी के लेते हैं तो लगभग तीन हज़ार से लेकर तीन हज़ार पाँच सौ रुपये के बीच में आपको मार्केट में मिलेगी। दोस्तों, आप किसी लोकल कंपनी खरीदते हैं तो दो हज़ार रुपये से लेकर ढाई हज़ार रुपये तक की आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगी। दोस्तों, आपने मोटर देख ली, आरपीएम इनके सभी के सेम है, परंतु हवा का इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अब मैं आपको बता देता हूँ कूलर के अंदर जो लगती है वह कौन से कूलर के अंदर लगती है। यदि आपको नॉर्मल साइज़ का कोई कूलर खरीदना है, जैसे कि आपका रूम दस बाई पंद्रह का है, दस बाई दस का है, तो उसके लिए आप एक इंची किट या फिर जो हम पौना इंची किट जो बोलते हैं उस वाला कूलर खरीदते हैं। सामने आपको कूलर का साइज़ भी आपको दिखाई दे रहा होगा।
आपको खुले के अंदर कूलर चलाना तो आपको लगभग 10 या 12 फीट तक हवा चाहिए तो आप पूरा इंची या एक इंची किट वाला कूलर यूज कर सकते हैं। इसके अंदर मोटर लगी हुई आप सामने देख भी सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर हम 15 इंची एग्जॉस्ट वाली मोटर भी यूज कर सकते हैं। उसकी जो हवा होती है वह थोड़ी तेज़ हो जाती है, लगभग वह पंद्रह फीट तक आसानी से चली जाती है। यदि आपके रूम का साइज़ पंद्रह बाई पंद्रह का, पंद्रह बाई सत्रह का इस तरह का है तो आप पंद्रह इंची एग्जॉस्ट वाले जो कूलर होते हैं उसको यूज कर सकते हैं। पौना इंची और एक इंची जो किट वाले जो कूलर होते हैं उसके अंदर छोटे वाला सबमर्सिबल पंप यूज किया जाता है। आप देख सकते हैं मेन हाइट पे होता है तो हाइट इस कूलर की लगभग चार फीट या फिर साढ़े चार फीट की होती है। यह जो पंप होता है ये पाँच फीट ऊंचाई तक पानी पहुंचाते हैं। कूलर का डिज़ाइन और लुक और कलर्स अपने हिसाब से होते हैं, अलग अलग कंपनियों के अलग अलग। अब हम बात करते हैं दोस्तों 18 इंची एग्जॉस्ट वाले कूलर के बारे में। दोस्तों जो आपको सामने जो कूलर दिखाई दे रहा है ये बहुत ही हेवी बॉडी में आपको कूलर दिखाई दे रहा होगा। देख सकते हैं सामने आप, लंबाई भी इसकी ज़्यादा हो जाती है, लगभग इसकी जो हाइट होती है पाँच या साढ़े पाँच फीट की होती है। और दोस्तों इसके अंदर आप देखेंगे इसके अंदर 18 इंच एग्जॉस्ट लगा हुआ है। जहाँ पर भी आप 18 इंच एग्जॉस्ट की मोटर लगाते हैं वहाँ पर कूलर की जो बॉडी होती है वह हेवी होनी चाहिए। देख सकते हैं हेवी होनी चाहिए और अंदर स्पेस भी अच्छा होना चाहिए। दोस्तों इसके अंदर जो पंप लगाया जाता है बड़े वाला पंप लगाया जाता है, देख सकते हैं आप, क्योंकि इसको ज़्यादा पानी ऊपर की तरफ जो जालियों में पहुंचाना होता है ताकि यह बाहर की तरफ ज़्यादा ठंडी हवा देता है। इस कूलर का उपयोग हमें 20 से 25 फीट लंबाई तक हवा चाहिए खुले में तो वहाँ पर हम यूज़ करेंगे, या फिर जो बड़े बड़े होल्स वगैरह होते हैं या फिर आपके रूम दो तीन अटैच होते हैं तो वहाँ पर आप इस कूलर का यूज़ कर सकते हैं। सभी जगह को एकदम ठंडा चिल्ड एसी की तरह बना देता है। जब भी आप कोई कूलर के लिए मोटर खरीदने जा रहे हैं या फिर आप कूलर खरीदने जा रहे हैं तो दोस्तों आपको मोटर के बारे में ध्यान रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ में ही Bijali ki Dukan YouTube channel को भी आप सब्सक्राइब जरूर जरूर कर लें।